हेलो फ्रेंड, तो कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं सैमसंग के जो मोबाइल होते हैं, सैमसंग का कोई सा भी मोबाइल इसमें वन you आई होता है, उसमें एक फीचर होता है या बोल सकते हैं एक सेटिंग होती है जिसका नाम है smart popup view. दोस्तों smart popup view क्या होता है, कैसे यूज़ करते हैं और सबसे खास बात दोस्तों इसके हिडन फीचर बताने वाला हूँ या बोल सकते हैं इसके ऑल फीचर्स बताने वाला हूँ, कैसे आप इसको यूज़ कर सकते हैं और क्या क्या इसमें मॉडिफाई कर सकते हैं। दोस्तों तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। दोस्तों तो आगे चलते हैं। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों सबसे पहले जो कि बता दूं, स्मार्ट जो पॉपअप व्यू आप दो तरीके से अपने मोबाइल में इनेबल कर सकते हैं। जो सबसे पहला तरीका है वो बता देता हूँ। वहाँ पर आप जाएंगे, आप रिसेंट विंडो खोलेंगे, वहाँ पर आपको जो सी भी ऐप को पॉपअप में खोलना है या पॉपअप व्यू में खोलना है, वहाँ जाने के बाद आपको उस ऐप पे क्लिक करना है, आइकन पे, ऐप वाले आइकन पे, और यहाँ पर आपको खोलना है change open in popup view. आपको ओपन इन पॉपअप व्यू में करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपकी ऐप ओपन हो गई है और यहाँ से आप कॉर्नर से उसको अप डाउन करेंगे तो आप इसका साइज़ भी एडजस्ट कर सकते हैं, जैसा आपको साइज़ चाहिए आप अपने हिसाब से इसका साइज भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो फर्स्ट तो हो गया आपको ऐसी ऐप। अगर आपको कोई दूसरी ऐप को भी खोलना है तो वापस आपको रिसेंट वाली विंडो में जाना है। वहाँ जाने के बाद आपको उस, उस वाले आइकन पर जाके उसको change open in popup view में क्लिक करना है, तो ये वहाँ पर भी ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद आप देखेंगे ये यहाँ पर ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद आप इसका भी साइड एडजस्ट कर सकते हैं, या अगर आप दोनों को साथ में यूज़ करना है तो अब यहाँ पर आपको गैलरी का आइकन मिल रहा होगा टॉप में, आप दोनों को साथ में ही यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। आप देख रहे हैं, और भी खोलना चाहते हैं तो इसको मल्टीटास्किंग भी कहा जाता है। अगर और ऐप भी खोलना चाहते हैं तो वापस आपको जाना है रिसेंट वाली विंडो में। रिसेंट में जाने के बाद आपको जिस ऐप को खोलना है, लाइक मेरे को ये प्ले स्टोर खोलना है, तो उसके जाने के बाद आपको यहाँ पर भी ओपन इन व्यू पे कर देंगे तो ये भी आपका ओपन हो चुका है। और उसके बाद आप इसको यहाँ से ड्रैग कर सकते हैं नीचे, और यहाँ पर आप देखेंगे तीनों तीनों चीज़ें आपकी इकट्ठी वर्क हो जाएंगी। ये सेटिंग भी खोल ली और यहाँ से गैलरी भी ओपन हो गई है। और भी चाहे तो और भी ओपन कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों सबसे जो हिडन फीचर है वो है इसके यहाँ पर आपको दिख रहा होगा जो ऊपर की तरफ आपको चार आइकन मिल रहे हैं, जो कि क्रॉस बगल में जो मिल रहे हैं, इन चार फीचर में ही सबसे बड़ा जो सबसे अच्छा फीचर लगा है मुझे वो है, वो बताने वाला हूँ। सबसे पहले आपको जो ऑप्शन मिल रहा है क्रॉस का, लास्ट से बता रहा हूँ, क्रॉस करने के लिए तो आप करेंगे तो क्रॉस हो जाएगा। उसके बाद जो ऑप्शन मिल रहा है अगर आप उस पर क्लिक करेंगे तो वो ऐप ओपन हो जाएगी, फ्रंट में आ जाएगी, वो इसलिए है। उसके बाद जो आपको ऑप्शन मिल रहा है ये है मिनिमाइज के लिए। अगर आपने सिस्टम यूज़ करा है, अगर आप विंडो यूज़ करते हैं या कोई भी आपने यूज़ करा है, मिनिमाइज मतलब आप उस पर क्लिक कर देंगे तो ये ऐप वहाँ पर आप देख सकते हैं, ऐप का आइकन बन के आ गया। सेटिंग, अगर आप कोई दूसरी ऐप भी मिनिमाइज करेंगे तो वो, अगर आप कोई दूसरी ऐप भी मिनिमाइज करेंगे वो आ गया। जो लास्ट आपने मिनिमाइज करी होगी उसका आइकन आपको हाईलाइट हो जाएगा। जैसे ही आप उस पर आइकन पे क्लिक करेंगे तो जितनी भी आपने ऐप को मिनिमाइज करा है वहाँ पर आपको दिख जाएगी। सिंपली आप उसको ऐप पे क्लिक करना है और वो ओपन हो जाएगी। तो ये हो गया आपका मिनिमाइज वाला ऑप्शन। और उसके बाद जो सबसे कमाल का फीचर दोस्तों मुझे लगा है ट्रांसपेरेंसी। ट्रांसपेरेंसी वाला ऑप्शन जो है ये लास्ट वाला आपको दिख रहा होगा, या बोल सकते हैं फर्स्ट वाला। ट्रांसपेरेंसी दोस्तों ये अगर आप चाहते हैं कि आप कोई मान लो कोई चीज़ ओपन भी कर कुछ चीज़ कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आप याली ऐप को भी मिस ना करें, दूसरी ऐप भी चलते रहे, तो आप इसको अपने हिसाब से ट्रांसफ़र कर सकते हैं या बोल सकते हैं उसकी ट्रांसफरिटी को एडजस्ट कर सकते हैं। लाइक आप चाह रहे हैं कि इतना ही कर लूँ, उसके बाद मैं कोई दूसरी चीज़ भी चला लूँगा और इसको भी चला लूँगा, दोनों को साथ में यूज़ करता रहूँगा। तो आप इसके हिसाब से अपने हिसाब से उसके ट्रांसपेरेंसी को मेंटेन कर लीजिए। मेंटेन करने के बाद आप कुछ भी चलाते रहेंगे तो वह ऐप आपको दिख रहे हैं साइट में मिलते रहेगी। अगर आपको कम ज़्यादा और कम करना है तो और कम कर सकते हैं, डार्क करना है तो और भी डार्क कर सकते हैं, और यहाँ से आप इसको भी चला सकते हैं। साथ में आप कोई दूसरा भी काम कर लीजिए, साथ में इसको भी चला सकते हैं। तो ये हो गया ट्रांसपेरेंसी वाला ऑप्शन। ये चाहे तो आप कितनी भी ऐप में कंटिन्यू कर सकते हैं। लाइक ये कर लिया और मैंने यहाँ से गैलरी को खोल लिया, गैलरी को भी ओपन इन व्यू में कर लिया और इसकी भी ट्रांसपेरेंसी मैंने नॉर्मल कर दी। तो अब मैं यहाँ पर दोनों ऐप को कंटिन्यू चला पाऊँगा अप डाउन करके। ये होता है मल्टीटास्किंग के लिए, कोई चीज़ अगर आपको करनी है और दोनों साथ में ही चलाना है तो आप यहाँ मल्टीटास्क करके दोनों को चला सकते हैं। आप देख रहे हैं दोनों की ट्रांसपेरेंसी मैंने लॉक कर दी है और दोनों को आप और चाहें तो और भी कर सकते हैं, चाहे तो और ज़्यादा कर सकते हैं। जो सबसे कमाल का फीचर लगा मुझे ट्रांसपेरेंसी वाला दोस्तों। और दूसरा जो दो मैं बताया दोस्तों आपको बताने वाला, दूसरी जगह से कैसे ऑन कर सकते हैं स्मार्ट पॉपअप व्यू को, तो उसके लिए आपको जाना है मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है नीचे की तरफ एडवांस फीचर में। एडवांस फीचर में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर स्मार्ट पॉपअप व्यू का ऑप्शन मिल रहा होगा। यहाँ पर आपको उस ऐप को सिलेक्ट करना है कि जिसका कोई भी नोटिफिकेशन आए तो बाय डिफॉल्ट ऑफ आपका पॉपअप वाला आइकन आ जाएगा और आप पॉपअप व्यू में उसको देख पाएंगे। लाइक मैंने यहाँ पर मैसेज को सेट कर रखा है, आप चाहें व्हाट्सअप को या कोई सी भी ऐप, आपको सारी ऐप मिल जाएंगी। जिस ऐप को आप पॉपअप व्यू में चाहते हैं सिंपली आपको उसको जाके यहाँ से इनेबल कर लेना है। तो उस ऐप का कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो आपका पॉपअप वाला आइकन मिल जाएगा, उस आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपकी उसका ओपन हो जाएगा। तो ये इसलिए होता है दोस्तों। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, तो थैंक यू. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है दोस्तों आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ बताना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, या कुछ मुझसे पूछना चाहते हैं कोई क्वेश्चन दोस्तों, आप मुझसे कमेंट करके ज़रूर पूछें, मैं आपको डेफिनेटली उसका जवाब ज़रूर दूंगा दोस्तों। और हो सके तो मेरे वीडियो को शेयर करना भी ना भूलें दोस्तों। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है दोस्तों तो प्लीज़ Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, ताकि आपको और लेटेस्ट अपडेटेड मिले जो कि मेरे चैनल से हो दोस्तों। तो थैंक यू दोस्तों।